Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज का वीडियो होने वाला है ये makeup look. तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं और आपको अच्छा लग रहा है तो आप इस वीडियो में बने रह सकते हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ आपका टोनर। तो टोनर लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फेस वॉश कीजिएगा, उसके बाद टोनर अप्लाई कीजिएगा और उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ फेस सीरम, जो ये डर्म डॉग का फेस सीरम है। आप कुछ भी अप्लाई कर सकते हैं, इस स्टेप को स्किप भी कर सकते हैं, पर टोनर लगाना बहुत ज़रूरी है। तो टोनर आप ज़रूर लगाइएगा। उसके बाद अपने फेस को मॉइस्चराइज़ करने के लिए मैंने यहाँ पे लैक्मे की पीच मिल्क मॉइस्चराइज़र लिया है। कोई भी मॉइस्चराइज़र आप लगा लें जो आपकी स्किन को सूट करता हो, अपने स्किन के अकॉर्डिंग आप लगा सकते हैं। और इसके बाद मैं यहाँ पे लगाने वाली हूँ आपका सनस्क्रीन। तो कोई भी सनस्क्रीन आप लगाएँ। उसके बाद अपने फेस को अच्छे से इवन लुक देने के लिए मैं यहाँ पे बायोटीक की full day foundation cream use कर रही हूँ। और ये ये जो है ये थोड़ा सा स्किप वो हो गया आगे पीछे <laughs> प्राइमर लगाया है। प्राइमर के बाद मैं यहाँ पे जो है वो फाउंडेशन लगा रही हूँ बायोटिक की। तो काफ़ी अच्छी फाउंडेशन है ये, आप इसे यूज़ करें तो, क्योंकि बायोटिक का प्रोडक्ट है, नेचुरल है, तो ऑब्वियसली अच्छा होगा। उसके बाद आपको इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेना है अपने पूरे फेस पे with the help of beauty beauty blender. तो अच्छे से टाइम दीजिएगा इस स्टेप को और अच्छे से ब्लेंड कीजिएगा। उसके बाद जहाँ पे जो डार्क स्पॉट्स मेरे विजिबल हो रहे हैं उन्हें हाइड करने के लिए मैंने यहाँ पे कंसीलर यूज़ किया है और जो ये कंसीलर का शेड है ज़ीरो थ्री और ये स्विस ब्यूटी का कंसीलर है। तो जो भी कंसीलर आप यूज़ करते हो नॉर्मली उसे आप यहाँ पे लगा सकते हैं। तो अच्छे से ब्यूटी ब्लेंडर से इसे ब्लेंड कीजिएगा और आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छे से मेरे फेस के जो स्पॉट्स हैं वो हाइड हो गए हैं। उसके बाद अपने बेस को सेट करने के लिए हम यूज़ करते हैं कॉम्पैक्ट पाउडर। तो मैंने यहाँ पे जो है ब्लू हेवन का कॉम्पैक्ट पाउडर यूज़ किया है। With the help of spoolie आप अपने आईब्रोज़ को कॉम्ब करें, उसके बाद अपने आईब्रोज़ को डिफाइन करें जिस भी चीज़ से आप डिफाइन करते हो। मैंने यहाँ पे एक ब्लैक कलर की पेंसिल ली है नॉर्मल सी, उससे नहीं डिफाइन किया है। उसके बाद मैं अपने ड्रेस के अकॉर्डिंग यहाँ पे कलर लिया है। ये लाइट ग्रीन सा कलर है और ये येलो सा है, गोल्डन सा कलर है, तो वो मैं लूँगी अभी। उससे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ आपका ये स्विस ब्यूटी का ही है जो आई शेडो पैलेट है और इसमें से मैंने बिल्कुल सा ये न्यूड सा शेड लिया है जो मैं अपनी क्रीज़ पे बिल्ड कर रही हूँ। एकदम से हैवी कलर्स आप यूज़ ना करें। तो सबसे पहले मैंने अपने क्रीज़ को पे बिल्ड किया है ये नॉर्मल सा शेड। उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ये ग्रीन शेड जो मेरे ड्रेस के अकॉर्डिंग है। बस simple से पूरी लिड के ऊपर आप ये ग्रीन कलर लगा लें और जो अपने क्रीज़ पे अभी कलर लगाया था उसके साथ जो है अच्छे से ब्लेंड कर लें। उसके बाद मैं यहाँ पे ये गोल्डन सा शिमरी शेड ले रही हूँ जो मैंने अभी यहाँ पे लगाया है अपने आईज़ के ऊपर ग्रीन कलर, और उसके ऊपर इनर कॉर्नर से होते हुए मैं आईलिड तक जाऊंगी और इस शिमरी शेड को अपने आईज़ पे अप्लाई कर लूँगी। उसके बाद मैं यहाँ पे लगा रही हूँ काजल। आप लाइनर भी लगा सकते हैं, मैंने यहाँ पे लाइनर आज नहीं लगाया है। और उसके बाद मैं यहाँ पे लगा रही हूँ मस्कारा। तो बहुत नॉर्मली थोड़ी थोड़ी चीज़ों से भी आप एक अच्छा सा लुक क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ हाईलाइटर।
तो आप जो भी हाइलाइटर चाहे वो लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पे एन वाई बे का लिया है। अगेन मैंने यहाँ पे ब्लश लिया है जो एन वाई बे का है, कोरल शेड वाला ब्लश है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो अच्छे से ब्लश लगाएं। उसके बाद मैं यहाँ पे लिप लाइनर लगा रही हूँ। कोई भी लिपस्टिक का शेड आप ले सकते हैं, it's up to you. और मैंने यहाँ पे लैक्मे की लिपस्टिक यूज़ की है जिसका शेड है आपका पी एम फोर्टीन। तो आप ट्राई कर सकते हैं। बिंदी मैंने लगाई है और उसके बाद मैंने यहाँ पे जो है इयररिंग्स लगा लिए हैं मैचिंग। तो सब कुछ आप अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं। तो this is the final look. Take care, bye bye.